जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग amraworld agrico limited company पर बात करेंगे। इस कंपनी को amraagiri के नाम से भी जाना जाता है, अर्थात इस कंपनी के दो नाम हैं, amraworld agrico और amraagiri। आप नाम के झोल में मत पड़िए, आइए इस कंपनी का फंडामेंटल समझते हैं, क्योंकि एक माह से इस कंपनी का शेयर प्राइस लगातार नीचे की तरफ धड़ाम हो रहा है। ऐसे में इसका analysis करना जरूरी है और analysis के माध्यम से ये पता चलेगा कि इस कंपनी का शेयर प्राइस ऊपर उठेगा भी या ऐसे ही सिर्फ नीचे ही गिरते रहेगा, ताकि जो लोग काफ़ी हाई प्राइस पर इस कंपनी के शेयर को खरीद के बैठे हुए और नुकसान हो रहा है, नुकसान से उबर सकें। यह भी बताऊंगा कि नए लोगों के लिए इस कंपनी में क्या अपॉर्चुनिटी है, साथ में यह भी कि इस कंपनी का कोई फ्यूचर ग्रोथ है भी या नहीं। तो बिना किसी देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि यह जो कंपनी है amraworld या amraagiri agrico, यह काम क्या करती है। तो देखिए, मुख्य रूप से यह कपड़ा व्यवसाय से जुड़ी हुई कंपनी है, लेकिन साथ में यह स्टॉक मार्केट और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट और मेटल्स में ट्रेडिंग भी करती है, अर्थात पैसा लगाती है और उससे पैसा बनाती है। अब आइए देखते हैं कंपनी का मार्केट कैप। मार्केट कैप है 20 करोड़, अर्थात एक पेनी स्टॉक है, लेकिन पेनी स्टॉक में भी निचले स्तर की पेनी स्टॉक है, क्योंकि कोई भी इसको आसानी से मैनिपुलेट कर सकता है। शेयर प्राइस है एक रुपया तिरसठ पैसा और अभी डाउन जा रहा है, क्योंकि लोअर सर्किट का दौर चल रहा है तो उसमें शेयर प्राइस नीचे ही जाएगा। और हाई लगा चुका है तीन रुपये अंठावन पैसा का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। यहाँ तक आने के बाद जो इसमें डाउन ट्रेंड शुरू हुआ, कंपनी का शेयर प्राइस अभी तक नीचे ही जा रहा है। 22 नवंबर को आप इस ग्राफ में देखिए, 22 नवंबर से इस कंपनी का ग्राफ उठना शुरू हुआ और 22 नवंबर से 20 जनवरी तक कंपनी का ग्राफ अप ट्रेंड में ही रहा, अर्थात तकरीबन दो माह तक कंपनी का ग्राफ ऊपर की तरफ ही रहा। हालांकि बीच में एक जगह डाउनफॉल आया था, लेकिन फिर उठ गया और ग्राफ तब से देखेंगे लगभग दो माह तक अप ट्रेंड में रहा। 22 नवंबर के आसपास आप इस ग्राफ में देखिए 50 पैसा के आसपास इस कंपनी का शेयर प्राइस हुआ करता था। 50 पैसा से उठा और तीन रुपये अंठावन पैसा तक आया, तो इसमें प्रॉफिट बुकिंग भी ज़बरदस्त हुआ है और इतना प्राइस बढ़ा, इसका मतलब ऑपरेटर्स ने भी गेम खेला है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि ऑपरेटर्स से हमें घबराना नहीं है, हम लोग तो इसलिए फंसे हुए हैं क्योंकि सही समय पर निकले नहीं, अपना प्रॉफिट नहीं बुक किए। बाकी जो लोग प्रॉफिट बुक किए वो तो निकल गए हैं। अब सवाल ये है कि जो शेयर प्राइस डाउन आ रहा है तो कहाँ तक डाउन आ सकता है, तो ये समझिए, इसका जो ठहराव लेवल है, जिसको अंग्रेजी में सपोर्ट लेवल कहते हैं, पहला इसका सपोर्ट लेवल था एक रुपये पचहत्तर पैसा, लेकिन यह देखिए उसको ब्रेक कर चुका है, अर्थात अपने पहले सपोर्ट लेवल को कंपनी ब्रेक कर चुका है और इससे अभी नीचे जा रहा है। तो दूसरा जो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है वो है पचास पैसा, लेकिन इसकी संभावना बहुत कम है क्योंकि ऑलरेडी आप देखेंगे एक माह में कंपनी का शेयर प्राइस पचास परसेंट से अधिक टूट चुका है, बावन परसेंट के आसपास टूट चुका है। तो जब भी कोई स्टॉक बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसमें 25 से 30 परसेंट गिरावट आता है, लेकिन चूंकि पेनी स्टॉक है तो इसमें थोड़ा ज़्यादा गिरावट आता है, फिर भी 100 परसेंट तो नहीं टूटेगा। 50 पैसा इस कंपनी का शेयर प्राइस आने का मतलब हुआ कि 50 पैसा से उठना शुरू हुआ था, इसका मतलब 100 परसेंट टूट जाएगा। 100 परसेंट कोई भी स्टॉक नहीं टूटता है एक बार में, समझिए। इसका बुक वैल्यू आप देखेंगे पॉइंट आठ आठ है, मतलब अट्ठासी पैसा के आसपास बुक वैल्यू है और शेयर प्राइस एक रुपया तिरसठ पैसा है। क्या लगता है ये अपने बुक वैल्यू से नीचे आ जाएगा? बुक वैल्यू के पास पास आ सकता है लेकिन नीचे नहीं आएगा, इतना विश्वास रखिए। और आर एस आई देखिए उनतीस है, मतलब तीस से भी आर एस आई डाउन आ गया है। आर एस आई तीस के आसपास आता है तो शेयर प्राइस ऐसे भी उठने लगता है।
तो बहुत कम संभावना है कि अब शेयर प्राइस यहाँ तक आएगा, तो इसलिए घबराना नहीं है। अब समझते हैं कंपनी का फंडामेंटल कैसा है। फंडामेंटली भी कंपनी को जांचना परखना बहुत जरूरी होता है। समझिए, कुछ दिन पहले ही कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में देखिए कंपनी का रेवेन्यू उनचास लाख से कम होकर जीरो जीरो रह गया है, मतलब रेवेन्यू कुछ बढ़ा ही नहीं है। क्यों नहीं बढ़ा है? क्योंकि कंपनी को कोई सेल्स नहीं हुआ होगा, जाहिर सी बात है। और आप जब देखेंगे प्रॉफिट, जिसको पी ए टी कहते हैं, अर्थात ये टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है, तो वह माइनस एक करोड़ सत्रह लाख था क्वार्टर टू में, यानी कि प्रॉफिट नहीं हुआ था, कंपनी को लॉस हुआ था। इस बार माइनस एक करोड़ सत्रह लाख का जो लॉस था उसको कम करके माइनस सात लाख पर आया। तो यह भी एक प्रकार से ठीक ही है। अगर कंपनी को मान लीजिए प्रॉफिट नहीं होता है, कंपनी लॉस में है और कंपनी में लॉस को कम करती है, तो यह भी एक प्रकार का प्रॉफिट ही ना हुआ। और अर्निंग पर शेयर देखिए, अर्निंग पर शेयर क्वार्टर टू में माइनस जीरो पॉइंट एक सात था, उसको कम करके कंपनी ने माइनस जीरो पॉइंट जीरो वन किया है। ओवरऑल अगर देखें क्वार्टर थ्री के नतीजे तो सिर्फ रेवेन्यू को छोड़कर बाकी दो चीज़ में प्रॉफिट में और अर्निंग पर शेयर में थोड़ी सी बेहतरी हुई है। और उम्मीद है कि जो अगला क्वार्टर का रिजल्ट आएगा उसमें कहीं कंपनी का रेवेन्यू भी बढ़ जाए। इसके आगे क्या है वो भी देख लीजिए। कंपनी के पास रिजर्व है माइनस
एक पॉइंट चार तीन करोड़ का।
अर्थात रिजर्व भी माइनस में है। और कर्जा देखेंगे तो 40 लाख का कर्ज है। आपको एक चीज़ मैं बताऊं कि यह जो कर्जा है पिछले क्वार्टर में जीरो जीरो था, इस क्वार्टर में जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया है इसमें यह कर्जा 40 लाख का बढ़ गया है, क्योंकि कंपनी को तो रेवेन्यू कुछ हुआ नहीं है। और आप देखेंगे तो प्रॉफिट, प्रॉफिट भी नहीं हुआ था, कंपनी को पिछले बार भी लॉस हुआ था, इस बार भी लॉस हुआ है। तो स्वाभाविक बात है, कंपनी चलाना है तो आपको रुपयों की जरूरत पड़ेगी और जब रुपया आप कमाइएगा नहीं तो कर्जा बढ़ेगा। तो कंपनी के ऊपर कर्जा बढ़ा है। कंपनी के पास से ग्यारह करोड़ पैंसठ लाख की असेट्स है और लायबिलिटी सिर्फ 9 लाख की है। 9 लाख कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन दिक्कत ये है कि यह साल दर साल बढ़ते जा रहा है। कंपनी को लायबिलिटीज अपने साल दर साल कम करना चाहिए। और कंपनी अभी S M G S M list से बाहर है, अर्थात यदि आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो बेशक ले सकते हैं, आपके लिए रास्ता अभी साफ है। लेकिन प्रमोटर्स की होल्डिंग इसमें जीरो जीरो परसेंट है, जैसा कि हर पेनी स्टॉक में होता है, ज़्यादातर पेनी स्टॉक में होता है, प्रमोटर्स नहीं होते हैं। पब्लिक के पास ही पूरा हंड्रेड परसेंट शेयर पड़ा हुआ है। ऐसा अमूमन देखा जाता है कि ज़्यादातर पेनी स्टॉक में पब्लिक के पास ही ज़्यादा हिस्सेदारी होती है। इससे होता क्या है कि कंपनी में मैनिपुलेशन के चांसेस बढ़ जाते हैं। खैर उससे कोई दिक्कत नहीं है, हमें तो शेयर प्राइस बढ़ने से मतलब है, ऑपरेटर्स के साथ ही मिलकर पैसा कमाना है। लेकिन उससे पहले हमें, जब ऑपरेटर्स निकले उससे पहले हमें निकल जाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। आप लोग नहीं रखते इसीलिए आप लोग फंस जाते हैं इसमें। जो लोग प्रॉफिट बुक किए थे वो तो निकल गए होंगे, बाकी जो लोग नहीं बुक किए वो फंसे होंगे। तो आप धीरज रखिए, जब शेयर प्राइस ऊपर जाएगा, हालांकि अब ज़्यादा दिन नहीं है, क्योंकि देखिए आर एस आई एकदम उनतीस के आसपास आ गया, इससे नीचे नहीं जाएगा। आर एस आई ऊपर जाएगा, शेयर प्राइस भी ऊपर जाने लगेगा, ये पचास पैसा तक नहीं आएगा, इसकी संभावना बहुत कम है। और जो नए लोग इसमें एंट्री लेना चाहते हैं पेनी स्टॉक है, बेशक अपने रिस्क लेने की कैपेबिलिटी के हिसाब से इसमें पैसा लगा सकते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादा दिन तक ठहरिएगा नहीं, लंबे लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से इस कंपनी में मत आइएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो पूछिए, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।